नमस्कार, अभिनंदन, स्वागत है आप सभी का BANKING Vidyarthi के YouTube channel पर। जैसे कि आप सभी को पता है, टॉपिक वाइज current affairs 2023 की सीरीज चल रही है, जो कि आपके SSC, BANKING, पटवारी, रेलवे, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट EXAM हैं, जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट EXAM है, उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसमें से आपको एक क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा आने वाले EXAM के अंदर। अभी तक हमने तीन टॉपिक कवर कर लिए हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी तक आप लोगों ने इसकी वीडियो नहीं देखी है तो जाके जरूर देखिएगा। और आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है चेंज द name. जितने भी रेलवे स्टेशन, जितने भी अड्डे हैं, जितने भी शहर के नाम हैं जो केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा चेंज किए गए हैं, आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और मेरी कोशिश रहेगी कि जनवरी से लेके मई तक की ये वीडियो अपडेट वीडियो आपको प्रोवाइड करवाई जाए। और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। अगर इसमें आगे कोई भी चेंजेस आते हैं तो आपको वीडियो के माध्यम से आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है, हाल ही में राष्ट्रपति भवन के मुगल गार्डन का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा अमृत उद्यान। अमृत उद्यान इसका नाम कर दिया गया है। इसका पहले नाम था मुगल गार्डन। मुगल गार्डन का अब नया नाम क्या रहेगा? अमृत उद्यान। नेक्स्ट है, हाल ही में मोपा हवाई अड्डे का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा मनोहर पर्रिकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो कुछ हवाई अड्डे और भी चेंजेस किए गए हैं जो कि मैं इसके अंदर ही बता देता हूँ आपको। चंडीगढ़ हवाई अड्डा जिसका नाम अब कर दिया गया है शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट है अयोध्या हवाई अड्डा जिसका अब नाम कर दिया गया है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। आगरा एयरपोर्ट का नाम कर दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। और नवी मुंबई हवाई अड्डे का नाम बदल के कर दिया गया है डीबी पाटिल हवाई अड्डे। तो इसमें हमने पांच हवाई अड्डे के नाम देख लिए हैं, जिसमें है मोपा हवाई अड्डे का नाम कर दिया गया है मनोहर पर्रिकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, और चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम कर दिया गया है शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। अयोध्या हवाई अड्डे का नाम है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा, और आगरा एयरपोर्ट का नाम कर दिया गया है दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। नवी मुंबई हवाई अड्डे का नाम कर दिया गया है डीबी पाटिल हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हाल ही में मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा Balbir Singh senior hockey stadium. Mohali hockey stadium का नया नाम रहेगा Balbir Singh senior hockey stadium. Next है, हाल ही में राजपथ का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा कर्तव्य पथ। कर्तव्य पथ अब राजपथ का नया नाम रहेगा कर्तव्य पथ। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र के शहर औरंगाबाद का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा छत्रपति संभाजी नगर। छत्रपति संभाजी नगर अब नया नाम रहेगा औरंगाबाद हुआ। कुछ शहरों के नाम और भी चेंज किए गए हैं जो कि इस प्रकार हैं। उस्मानाबाद का नाम कर दिया गया है धाराशिव, इलाहाबाद का नाम कर दिया गया है प्रयागराज, फैजाबाद का नाम चेंज होके कर दिया गया है अयोध्या, गुड़गांव का नाम चेंज होके कर दिया गया गुरुग्राम, शिमला का नाम चेंज करके श्याम श्यामला और होशंगाबाद का नाम करके नर्मदापुर नाम कर दिया गया है।
और औरंगाबाद का नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है? छत्रपति संभाजी नगर। नेक्स्ट है, हाल ही में गोरखपुर ज़िले के मुंडेरा बाज़ार का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा चौरी चौरा बाज़ार। अब इसका नाम कर दिया गया है मुंडेरा बाज़ार का। नेक्स्ट रहेगा, हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के किबिथू गैरिसन के सैन्य शिविर का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम कर दिया गया है जनरल विपिन रावत सैन्य चौकी, जो कि हमारे पहले फ़र्स्ट सीडीएस थे, उनके नाम पर ये रखा गया है जनरल विपिन रावत सैन्य चौकी। इनके नाम पर कुछ और भी चेंजेस हुए थे हाल ही में, जो इस प्रकार है। मैनकीपुरी सैन्य स्कूल का नाम भी जनरल विपिन रावत रखा गया था। मैनकीपुरी सैनिक स्कूल का नाम क्या रखा गया था? जनरल विपिन रावत स्कूल। और किबिथू गैरिसन के सैन्य शिविर का नाम क्या रखा गया है? जनरल विपिन रावत सैन्य चौकी। नेक्स्ट है मानव संसाधन विकास मंत्रालय एमएचआरडी जो जिसको पहले बोला जाता था, उसका नाम क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम कर दिया गया है शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय जो कि यह क्वेश्चन आपको 2022 के काफ़ी EXAM में ये आपको देखने को मिला था। एमएचआरडी का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर है शिक्षा मंत्रालय। सही आंसर क्या है? शिक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट रहेगा जम्मू के सर्कुलर चौक रोड का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका कर दिया गया है अटल चौक। अटल चौक अब सर्कुलर चौक का नाम रहेगा अटल चौक। नेक्स्ट है, हाल ही में राज्यसभा टीवी और लोकसभा टीवी का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा संसद टीवी। संसद टीवी अब उसको बोला जाता है। नेक्स्ट है, हाल ही में अंडमान निकोबार द्वीप समूह के माउंट हेरियट द्वीप, माउंट हेरियट द्वीप का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा माउंट मणिपुर। और अंडमान निकोबार के अंदर हाल ही में काफ़ी चेंजेस हुए थे, जो इस प्रकार है। रोस द्वीप का नाम करके दिया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, नील द्वीप का नाम करके कर दिया गया है एक्लाव द्वीप और शहीद द्वीप द्वीप का नाम करके क्या कर दिया गया है स्वराज द्वीप अब इसको बोला जाता है। और पीएम नरेंद्र मोदी ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर अंडमान निकोबार के 21 अनाम द्वीपों का नाम हमारे परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रख दिया गया था। और व्हीलर द्वीप जो कि उड़ीसा के अंदर है, उसका नाम कलाम द्वीप के नाम से उसका रख दिया गया था। नया नाम क्या रहा था? कलाम द्वीप। व्हीलर द्वीप जो कि उड़ीसा के अंदर है, उसका नाम क्या रखा गया था? कलाम द्वीप। नेक्स्ट रहेगा जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है नई दिल्ली के प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया था? इसका नाम कर दिया था सुषमा स्वराज भवन। सुषमा स्वराज जी के नाम पर कुछ और भी चेंजेस हुए थे। विदेश सेवा संस्थान जिसका नाम कर दिया गया था Sushma Swaraj institute of foreign service, institute of foreign service. Ambala city bus stand का नाम भी सुषमा स्वराज बस स्टैंड कर दिया गया था। नेक्स्ट है केंद्र सरकार ने नेहरू संग्रहालय का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया था? तो इसका नाम कर दिया गया था।
प्रधानमंत्री संग्रहालय, प्रधानमंत्री संग्रहालय। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र सरकार ने दौलताबाद जिले, दौलताबाद किले का नाम परिवर्तित करके क्या रखने की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर रहेगा देवगिरी किला, देवगिरी किला। नेक्स्ट है, हाल ही में मुंबई के किस रेलवे स्टेशन का नाम परिवर्तित करके सी डी देशमुख स्टेशन किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा church gate railway station, church gate railway station. कुछ स्टेशन के नाम बहुत इस साल चेंज किए गए हैं और 2022 में भी चेंज किए गए थे, जिसमें है मुगल सराय जंक्शन जो कि उत्तर प्रदेश में है, उसका नाम कर दिया गया था Pandit Deendayal Upadhyay railway station. Next है मुंडा मुं, मुंडाडी रेलवे स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश में है, उसका नाम बनारस रेलवे स्टेशन रख दिया गया था। रॉबर्ट संग संगज रेलवे स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश में है, उसका नाम कर दिया गया Sonbhadra railway station. Allahabad junction Uttar Pradesh जिसका नाम कर दिया गया था प्रयागराज जंक्शन। फैजाबाद जंक्शन जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर है, उसका नाम कर दिया गया था अयोध्या कैंट जंक्शन। नेक्स्ट है पनकी रेलवे स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर है, उसका नाम कर दिया गया था Panki Dham railway station. Dandupur railway station जो कि उत्तर प्रदेश में है, माँ वाराही देवी धाम रेलवे स्टेशन। पाताल पानी रेलवे स्टेशन जो कि मध्य प्रदेश में है, जिसका नाम कर दिया गया था जननायक टंटिया भील रेलवे स्टेशन। हम्बीज हम्बीजगंज रेलवे स्टेशन जो कि मध्य प्रदेश में है, जिसका नाम कर दिया गया था रानी कमलावती रेलवे स्टेशन, जो कि फर्स्ट प्राइवेट रेलवे स्टेशन था। हम्बीजगंज रेलवे स्टेशन जिसका नाम कर दिया गया था Rani Kamlavati railway station. Kevadia railway station जो कि गुजरात के अंदर है, उसका नाम कर दिया गया था Ekta Nagar railway station. Faizabad railway station का कर दिया गया था अयोध्या कैंट जंक्शन, जो कि रेलवे ने रेलवे सुरक्षा बल आर आर आरपीएफ का नाम बदल के रेलवे सुरक्षा बल सेवा कर दिया गया था हाल ही के अंदर। और ये भी EXAM के अंदर काफ़ी आपको पूछा जा चुका है कि आरपीएफ का नाम बदल के क्या रखा गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा रेलवे सुरक्षा बल सेवा। नेक्स्ट है, नई दिल्ली में प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम परिवर्तित करके क्या किया है, इसका सही आंसर रहेगा supreme court metro station, supreme court metro station. Next है, केंद्र सरकार ने मिड डे मील योजना का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा पीएम पोषण योजना, पीएम पोषण योजना। आप लोगों को अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel से जुड़ सकते हैं और वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और इस वीडियो को अगर अच्छा लगे तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता है। तो नेक्स्ट है, कजाकिस्तान की राजधानी नूर सुल्तान का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है, तो इसका सही आंसर रहेगा अस्ताना, सही आंसर रहेगा अस्ताना। कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जिनके नाम चेंज हुए हैं, जिसमें है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान का नया नाम है इस्लामिक अमरात ऑफ अफगानिस्तान और तुर्की का नाम तुर्की अब रख दिया गया है। नेक्स्ट है, कारगिल के द्रोस सेक्टर की पॉइंट इक्यावन चालीस पहाड़ी का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है, तो इसका रखा गया है गन हिल। गन हिल अभी पहाड़ी का नाम रहेगा। नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान के मियाँ का बाड़ा का स्टेशन का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आपके राजस्थान स्टेट कोई भी EXAM होता है उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका सही आंसर रहेगा Mahesh Nagar halt station, Mahesh Nagar halt station. Next है, हाल ही में अहमदाबाद दिल्ली संपर्क क्रांति एक्सप्रेस का नाम परिवर्तित किया क्या क्या किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा Akshardham express, Akshardham express. Next है, कोलकाता पोर्ट का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी, श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो बीबीबी मुंबई का नाम परिवर्तित करके क्या किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो, वित्तीय सेवा संस्थान ब्यूरो। नेक्स्ट है, स्वच्छ भारत अभियान का नाम बदल के क्या किया गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा सुंदर भारत, सुंदर भारत। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा Mahayogi Gorakhnath airport, Mahayogi air Gorakhnath airport. Next question है, उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा Veerangana Lakshmi Bai station, Veerangana Lakshmibai station. Next है, अगरतला एयरपोर्ट का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा महाराजा वीर विक्रम एयरपोर्ट। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की अलीगढ़ का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा हरिगढ़, हरिगढ़ अब अलीगढ़ को हरिगढ़ बोला जाएगा। नेक्स्ट है, कर्नाटक के सरकार ने हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुबली, श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन अब इसका नाम रहेगा। ट्रेन 18 का नाम बदल के क्या रखा गया है? ट्रेन 18 का नाम बदल के रखा गया है वंदे भारत एक्सप्रेस। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश के अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदल के, जो कि हमने पहले भी कवर कर दिया था, इसका सही आंसर रहेगा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, झारसुगुड़ा हवाई अड्डा का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा, वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। नेक्स्ट है, राजीव गांधी के खेल रत्न का नाम, रत्न पुरस्कार का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा मेजर ध्यानचंद पुरस्कार, मेजर ध्यानचंद पुरस्कार। नेक्स्ट है, चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम रख के क्या रखा गया है? शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अब इसको बोला जाएगा चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को। नेक्स्ट है, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का वायरस का नाम बदल के क्या रखा है? तो इसका सही आंसर रहेगा एम पॉक्स, एम पॉक्स अब इसको बोला जाएगा। नेक्स्ट है, बिहार के मखाना का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा मिथाना का मखाना, मिथा मिथिला मखाना, मिथिला मखाना अब इसका नाम रहेगा। हिमाचल प्रदेश के रोहतांग सुरंग का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा अटल सुरंग। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार के हैवलॉक द्वीप का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा स्वराज द्वीप, जो कि हमने पहले भी कवर कर दिया है। ये हैवलॉक द्वीप का नाम क्या है? स्वराज द्वीप। नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार के रोस द्वीप का नाम क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। नेक्स्ट है, अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या रहेगा? अफगानिस्तान का नया नाम रहेगा इस्लामिक एमिरेट्स ऑफ अफगानिस्तान।
नेक्स्ट है रेलवे ट्रांसफॉर्मिंग यूनिवर्सिटी गुजरात का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा गति शक्ति विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है केंद्र सरकार ने शिवपुरी जो कि मध्य प्रदेश में है नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा कुंडेश्वर धाम, कुंडेश्वर धाम। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के फैजाबाद का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा अयोध्या। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ के नया रायपुर का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा अटल नगर, अटल नगर। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर जंक्शन, पंडित दीनदयाल उपाध्याय नगर जंक्शन। नेक्स्ट है कांडला बंदर बंदरगाह का नाम बदल के क्या रखा गया है? तो इसका सही आंसर रहेगा दीनदयाल बंदरगाह। नेक्स्ट है दिल्ली के औरंगजेब रोड का नाम बदल के क्या रखा गया है? इसका सही आंसर रहेगा कलाम रोड, कलाम रोड। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much.